विपक्षी एकता की कवायद kharge के घर पहुँचे विपक्षी दिग्गज nitish kumar, तेजस्वी पहुँचे kharge के निवास, rahul gandhi भी kharge के निवास पर मौजूद। तो ये बड़ी जानकारी है, विपक्षी एकता की कवायद जारी है और ये पहले भी देखने को मिल चुकी है जब संसद में तमाम विपक्षी नेता एकजुट होकर सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते नजर आए थे, तो वहीं तिरंगा यात्रा जो है वो भी निकाली। ये तमाम कवायद जो जारी है, अब kharge के घर पर विपक्षी दिग्गज पहुँचे हैं। nitish kumar, तेजस्वी kharge के निवास पर, rahul gandhi भी kharge के निवास पर पहुँचे हैं। लेकिन क्या ये 2024 का एजेंडा तैयार किया जा रहा है, वो रणनीति है या इससे पहले किसी तरह की रणनीति, क्या कुछ चर्चा होगी? क्या ये विपक्षी एकता के बाद नेतृत्व भी सामने आएगा? वो तमाम मुद्दे जिन पर शायद आज चर्चा होगी। और अदिति हमारे साथ जुड़ गई हैं स्टूडियो से। अदिति, जरा आपसे जानना चाहेंगे कि विपक्षी दिग्गज एक साथ नजर आ रहे हैं, विपक्षी एकता की एक कवायद है, आज जो ये एक साथ मौजूद हैं, क्या रणनीति, किस तरह की सियासत?
अगर राजनीति के दिग्गजों की बात की जाए तो ममता, nitish kumar और अगर बात करें साउथ में तो ये तीन जो बड़े नेता हैं उनको अगर कंट्रोल कर लिया जाए तो फिर 2024 में विपक्षी एकता अलग तरीके से दिख सकती है। अब आज तस्वीरों में आप देख रहे हैं, कई बार kharge के काम करने के तरीके पर सवाल उठता है, लेकिन अब जो तस्वीरें नजर आ रही हैं कि mallikaarjun kharge kharge के साथ nitish kumar खड़े हैं, उनके साथ tejaswi yadav खड़े हैं, क्योंकि हाल ही में लालू यादव की जो तबीयत खराब थी, ईडी की पूछताछ के बीच में वो delhi भी तेजस्वी आए और यहाँ पर nitish kumar लालू यादव की मुलाकात भी हुई। आप देखें कि राजनीति किस तरीके से बदलती है समीकरण और समय के साथ। ऐसे में mallikaarjun kharge के साथ rahul gandhi भी मौजूद रहे और rahul gandhi और nitish kumar की मुलाकात। आपको याद होगा 2024 में nitish kumar नरेंद्र मोदी के चेहरे को जब बनाया गया था चुनाव कैंपेन कमेटी का चेहरा, तब नाराज हो गए थे और तब से ही खटपट लगातार शुरू हुई। कहीं ना कहीं nitish kumar को लगता है कि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने नरेंद्र मोदी को आगे किया, कहीं ना कहीं वो जगह वो भी डिजर्व करते थे और खटपट लगातार चलती रही, जो पंजे की लड़ाई चलती रही। हमने बिहार चुनाव में भी जिस तरीके से देखा वो भी आपके सामने है। लेकिन 2024 में विपक्षी एकजुटता के लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि केसीआर, nitish kumar और ममता बनर्जी ये किस राह को और किस दल के साथ जाना पसंद करते हैं। अब अंदरूनी बातचीत हुई जिसमें यह तय किया गया, एक तो जो अभी के समीकरण है, अभी के हालात है, ईडी की कार्रवाई है, इन तमाम चीजों पर चर्चा की गई, लेकिन उसके साथ-साथ बहुत ही डंके की चोट पर nitish kumar ने यह भी कहा, जो हमारे सूत्र बता रहे हैं, कि अगर विपक्षी एकजुटता रही, अगर rahul gandhi इसी तरीके से संघर्ष किया और बहुत ही जिसे बोलते हैं लुभावनी बैठक हुई, आपस में एक दूसरे को सब सराह रहे थे और Nitish ने ये तक कह डाला कि अगर हम एकजुट रहे और ऐसे ही काम करते रहे तो भारतीय जनता पार्टी सौ पर भी आके सिमट सकती है। तो कहीं ना कहीं बड़ा टारगेट लेकर विपक्ष चल रहा है, लेकिन हमने अक्सर ये देखा है कि विपक्षी अलग अलग मुद्दों पर छिटक जाते हैं। जैसे हाल ही में आम आदमी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी बनी तो ममता बनर्जी की पार्टी राष्ट्र पार्टी का हक खो बैठी, तो कहीं ना कहीं वहां आपस में एक दूसरे पे सवाल हो गए कि अब भाई इलेक्शन कमीशन जो है इसने किस तरह का फैसला लिया। वहीं आम आदमी पार्टी वैसे इलेक्शन कमीशन पे ईवीएम पे सवाल उठाता है, लेकिन जब वो राष्ट्र पार्टी बना तो नहीं उठाता। तो विपक्ष के लिए चाहिए कि वो सारे मुद्दों पर एकजुट हों, सिर्फ ईडी या मोदी अडानी पे नहीं। तो ऐसे में ये जो तस्वीर है ये विपक्ष के लिए एक सुहावनी तस्वीर है। और nitish kumar का, हालांकि भारतीय जनता पार्टी ने nitish kumar को चौतरफा बिहार में घेर रखा है और कहीं ना कहीं संगठन भी जो है छिटक गया है, कम हो गया है। इसीलिए अब nitish kumar और rahul gandhi को nitish kumar की जरूरत है, ममता बनर्जी की जरूरत है, ममता बनर्जी को इनकी जरूरत है। तो विपक्षी एकजुटता की कवायद एक बार फिर तेज हुई और इसमें कहीं ना कहीं mallikaarjun kharge को भी श्रेय दिया जाना चाहिए कि mallikaarjun kharge एक तो गांधी परिवार को साथ लेकर चल रहे हैं, दूसरा ये भी नजर आ रहा है कि कहीं ना कहीं इंडिपेंडेंट भी काम कर रहे हैं, गांधी को भी साथ लेके काम कर रहे हैं, और दूसरा जो जो अहमद पटेल काम किया करते थे, हालांकि अहमद पटेल के काम और तौर तरीकों में अभी किसी भी व्यक्ति को उसके का, उनके काम का तरीके को समझना और उसके उनके काम के तरीके पर अमल करना शायद बहुत सालों लग जाएंगे, लेकिन आज की ये तस्वीर congress के लिए भी सुखद है और देश के अलग-अलग राज्यों में जो अलग-अलग पार्टीज हैं उनके लिए भी सुखद है। लेकिन ये बात तय है कि भारतीय जनता पार्टी एक स्ट्रेटेजिक पार्टी है और उसने अभी इसकी काट तैयार पहले से ही कर ली होगी।
अदिति, वही सवाल खड़ा होता है एक बार फिर से, क्योंकि ये एकजुटता पहले भी दिखाई दी। nitish kumar जो पहले भी एक सभा में ये कहते नजर आए कि हम तो कब से इंतजार कर रहे हैं, आप हमें बुलाइए, ये बैठक कीजिए, लेकिन अब हाल ही में जब शरद पवार ये कहते हैं, एक तरफ महाराष्ट्र में महाआघाड़ी सरकार थी, दूसरी तरफ congress के लिए ही वो कहते हैं या विपक्ष के लिए कहते हैं कि जो मुद्दे उठाए जा रहे हैं वो प्रासंगिक नहीं है, जनता के बीच दूसरे मुद्दे होने चाहिए। तो इस तरह से अगर मुद्दे, ममता बनर्जी कहीं अलग खड़ी नजर आती हैं, अरविंद केजरीवाल हालांकि अब जो है मनीष, जिस तरह मनीष सिसोदिया का केस हुआ उसके बाद शायद फिर भी विपक्ष के साथ एकजुट नजर आते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं विपक्ष को नेतृत्व की भी जरूरत होगी, एक नेतृत्व खड़ा करना पड़ेगा और उसके लिए एकजुट होना पड़ेगा उनको।
बिल्कुल, और इसीलिए congress सोचती है कि Rahul से बेहतर नेतृत्व पूरे विपक्ष को नहीं मिल सकता। वहीं केसीआर अब हिंदी में बात करते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, केसीआर अपना जन्मदिन delhi में आके मनाते हैं। वहीं ममता बनर्जी भी हिंदी में अब स्पीच देने की कोशिश करती हैं, क्योंकि सभी लोग विपक्ष का नेतृत्व करना चाहते हैं, विपक्ष का नेता की तरह अपने आप को आगे बढ़ाना चाहते हैं। इसके इतर आप देखें, जब भी अलग-अलग विचारधारा की पार्टी किसी कई, किसी मुद्दे पर एकजुट आती है तो कभी ना कभी वो छिटकती है दूसरे मुद्दों पर। इसलिए भारतीय जनता पार्टी को पहले से ही पता था कि जब हम 273 पर आए थे, हमें दूसरे जो पार्टीज थी उनके साथ उनके समर्थन में काम करना होता था, उनसे पूछ कर करना होता था। यही वजह थी कि वो अगली बार 303 पर आए, जिससे कि उनको कभी भी अलायंस पार्टी यानी कि कुर्सी के जो चारों पाए हैं वो एक ही पार्टी के हों, तब तो आप कमजोर, तब तो आप कमजोर नहीं रहेंगे फैसले लेने में। लेकिन यही वजह थी कि अब बीजेपी चाहती है कि और बड़ी जीत के साथ वो आए, जिससे कि उनको किसी से बिना पूछे फैसले लिए जाएं, किसी से पूछना ना पड़े।
जी।
वैसे ही ठीक यहीं पर जहां पर विपक्षी एकता की बात होती है, पहला तो आपको सेल्फलेस मोटिव के साथ साथ आना होगा, छोटे-छोटे मुद्दों पर लड़ना नहीं होगा और ये तय करना होगा कि हमें किस एक नेतृत्व के साथ जाना है।
हम्म। जी। ठीक है, और एक नेतृत्व बहुत जरूरी होगा। दूसरा ये कि जो मुद्दे हैं वो जनता से जुड़े हों और सब एकजुटता के साथ आए।